दोस्तों क्या आपको पता है कि आखिर कैसे एक mortar काम करता है दोस्तों दरसल जैसे mortar shell को barrel में डाला जाता है तो shell firing pin से टकराता है जिसे detonator एक्टिवेट हो जाता है और gases छूड़ते हुए blast हो जाता है जिसके explosive pressure की वज़े से shell fire हो जाता है दूसरी near surface burst जिसमें shell target से 30 cm उपर ही blast हो जाता है तीसरी impact जिसमें shell target पर गिरते ही blast हो जाता है और सबसे last में delay जिसमें shell target के उपर गिरने के बाद 0.5 सेकंड के बाद blast हो जाता है